बूर्णिंग बच्चोर आज लेसन नंबर 5 स्टार्ट करते हैं द मंकी एंड लॉग मंकी आपको पता है बंदर को बोलते हैं एंड लॉग यह बड़ा सा मोटा सा पीस जो पेड का होता है वो इसके बारे में तो इन दो चीजों के बारे में यहां पर बताए गई हैं लेसें इन इन एक्ट वन्स अपन ए टाइम सर्टन वर्कमेन वर बीजी बिल्डिंग अटेंपल वें इट वस नून तो एक समय की बात लोग के करें हैं टी बहुत सरे वरकर जो काम करने लोगे वो बीजी ते वहां पर टेंपल जो है मंदिर बानने में और मंदिर के लिए जो यहां पर दो वेक्तियों को दिकाए गया राम राव लेट्स गो टुद टॉड़ टॉड़ लंच उसमें से एक वेक्ति तुसरे वेक्ति को बोल रहा है राम राव चलो अम शहर में जाके टाउन में जाके खाना खा लेते दुपेर कर वक्ते और उनको बूक लगी रहती काम चल रहा था ओके शामरा आई विल पूट एन एज यह एंड कम हाउट तो अभी लुक लगड़े का पीस कट करें तो उसमें से बोलते शामरा में क्या करता है एक वेज़ दल दैट इस पार्ट एक लगड़े का पीस आप लोग देख सकते हैं यहां पे एक्छली वो काम क तो वहां से स्काटने को शुरू करेंगे तो इतने में दूसरा क्या बोलता है लेट्स ओप नोवन टॉट वेज वाइल वी आवे तो क्या बोलगे लोग लेट्स ना लेट्स ओप मतलब कोई यहां पर ना है और इसे चूए अगर यह चूएंगे तो उनको छोट लग जाए सब्सक्राइब अब इतने में क्या है एक मंकी वहां पर आ जाता है वाट इस पीस ओफ वोट डूइंग यह तो देखें इस पिच्चर लोग लगड़े का पीस फसा के रखेते ताकि दुबारा जब आएगे तो वहां इसे काटने शूरू करेंगे तो अभी मंकी देख लेत है और गुए किकलते हैं अब हैं हगेए तो आधी को निकाल दूंगा यहां से तो क्या करता है उस टुक्डे को वहां से जो बीच में एक हिस्सा फसायता लगड़े का उसक कुष्ची निकाल देता मच्च बढ़ी मुश्क्क्लिस से निकाल लकट देखें यहां पर इस्ट बहुत मुश्किल है कि उन्हें फसाया था आउट इट के अभी फिर बात में वह निकाल लेता है अब क्या होते हैं जैसे यह लकड़ी का पीस निकाल देता है मंकी वहां से यह जो कटा हुआ हिस्सा है वह क्लोस हो जाते हैं और उसको उने के पीच्ट में इसके पूंच फॉस जाते हैं कि आपको नजड़ाता है यह पीच्ट का पिछ को ना जाता है कि इसको चोटा स लकड़ी का पीस समींट खौन्च सब्सक्राइब अभज देए हुआ लिए ओसर्फ लाकड़ी का पीस निकलते तब आटे we should not meddle with the things that are not concerned to us तो अभी उसको पूछ उसमें फर्स जाने के वज़े से उसको काफी दर्द हुई वो काफी रोने लगा कि दर्द के मारे तो इसलिए कि यहाँ पर खागा है अमें सीख दी गई है जो चीज अपका नहीं काम का नहीं है उस पर कभी भी आपको इंटर्फियर नहीं करना चाहिए उस काम के बीच में आपको नहीं जाना चाहिए जो आपका काम है सिफ उतना ही करना है दुसरी का काम में आपको जिस बार में कोई जान कर ही नहीं है पता नहीं उस चीज में आपको हाथ नहीं डालना चाहिए वो सकते उसे कोई नुकसान पहुचे आपको या किसी और को तो यह आपको सीख दी गई है इसमें So we should not meddle with the things that are not concerned to her जहने जो चीज अपना नहीं है या जिसे आपने को कोई मतलब नहीं उस चीज को आमें जाके वहाँ पर interrupt नहीं करना इंटरफियर नहीं करना है या किसी चीज में अपना हाथ नहीं डालना जो चीज आपको अपना किसी काम का नहीं है तो यह सीख है ओके यहाँ पर कुछ वोट्स दिये गया है hard words है that you have to write complete the following phrases जो आपको दिया जाएगा आपको as an assignment okay bye see you and meet you in the next lecture